कई पेरेंट्स इस चिंता में थे कि आखिर जब उनका बच्चा सीबीएसई बोर्ड एग्जाम देने के लिए सेंटर जाएगा तो कहीं कोरोना वायरस से ग्रस्त ना हो जाए, और इसी बात से परेशान कुछ अभिभावकों ने 23 जून को सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल की थी, जिस पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला दिया है।
DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth, fifty percent discount on girls fees. Online admission open. Visit dpsajmer.in.
देश भर में कोरोना वायरस के लगातार तेजी से बढ़ते मामले को देखते हुए केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने दसवीं और बारहवीं के 1 से 15 जुलाई के बीच होने वाली परीक्षाओं को रद्द करने का फैसला किया है। बोर्ड ने अपना ये फैसला अभिभावकों की याचिका पर सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट को बताया, जिसके बाद अभिभावकों में खुशी की लहर देखी गई है। दरअसल सीबीएसई बोर्ड की लंबित परीक्षाएं 1 जुलाई से दो पंद्रह जुलाई तक होनी थी, मगर एग्जाम रद्द करने को लेकर कुछ पेरेंट्स ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी, जिसके बाद कोर्ट ने सीबीएसई से पूछा था कि क्या परीक्षाएं रद्द की जा सकती हैं, और इसी के बाद गुरुवार को बोर्ड ने अपना जवाब दाखिल करते हुए कोर्ट को दसवीं और बारहवीं की बची हुई जो परीक्षाएं थी उनको रद्द करने के फैसले की जानकारी दी और कहा कि ये स्थिति सामान्य होने पर बारहवीं की परीक्षाएं कराई जा सकती हैं। लेकिन अदालत में हुआ क्या, चलिए हम आपको बताते हैं। साथ ही ये भी बताते हैं कि अब आगे क्या होगा। दरअसल अदालत में दिल्ली, महाराष्ट्र और तमिलनाडु ने एग्जाम आयोजित करने में अपनी असमर्थता पहले ही जता दी थी, क्योंकि कई राज्यों में स्कूलों को क्वारंटाइन सेंटर बनाया हुआ है और अब बारहवीं के स्टूडेंट के लिए पिछली तीन परीक्षाओं के आधार पर आकलन किया जाएगा। यहाँ पर बारहवीं के स्टूडेंट के लिए बाद में जब भी स्थिति सामान्य होगी तब परीक्षा आयोजित करने का विकल्प मौजूद रहेगा, लेकिन दसवीं के छात्रों को कोई परीक्षा नहीं देनी होगी। ये उनके लिए बड़ी खबर है। इसके साथ ही परीक्षा से संबंधित जो सभी जानकारियां हैं वो सीबीएसई बोर्ड शुक्रवार को नोटिफिकेशन जारी कर देगा, जिसमें परीक्षा रद्द होने की सूरत में अंक देने और रिजल्ट जारी करने से संबंधित सभी जानकारियां भी दी जाएगी। लेकिन बोर्ड के सामने विकल्प क्या है वो हम आपको बताते हैं। नंबर एक, जिन विषयों की परीक्षाएं होनी थी उनमें छात्रों को आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर औसत अंक देकर स्टूडेंट को प्रमोट किया जा सकता है। साथ ही इसके अलावा संबंधित विषयों में अंक सुधार के लिए बाद में परीक्षा देने का विकल्प भी छात्रों को दिया जा सकता है, जिसके बारे में जानकारी सीबीएसई शुक्रवार को देगा। वहीं दूसरी ओर अब ऐसे में जबकि सीबीएसई बोर्ड ने दसवीं और बारहवीं की बची हुई परीक्षाएं रद्द करने का फैसला कर ही लिया है, तो स्टूडेंट्स के बीच जल्द ही नतीजे आने की उम्मीद भी परवान चढ़ने लगी है। दरअसल सीबीएसई बोर्ड ने लॉकडाउन से पूर्व हो चुके पेपर की कॉपियों के मूल्यांकन का काम पहले से ही शुरू कर दिया था। अब जबकि बची परीक्षाएं रद्द कर दी गई हैं तो माना जा रहा है कि बोर्ड जुलाई के अंत तक परिणाम की घोषणा कर ही देगा। पिछले साल बारहवीं की परीक्षा का रिजल्ट जो है वो 2 मई को घोषित कर दिया था और दसवीं की परीक्षा के नतीजे 6 मई को आ चुके थे।